Hello friends, welcome back to my channel. आगे हम लोग और एक नए वीडियो लेकर दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेगा Assam Staff Nurse के लिए जो वैकेंसी निकल गया सेंट्रल गवर्नमेंट का और गवर्नमेंट का तरफ से, उसका डिटेल्स इस वीडियो में हम शेयर करने वाला है। सो जो लोग Assam Staff Nurse के लिए जो अप्लाई करना चाहते हैं उन लोग के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑर्गेनाइजेशन नेम यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे director of medical education Assam का तरफ से रहेगा। और पोस्ट नेम देखिए Staff Nurse रहेगा। नंबर ऑफ वैकेंसी में सेवन फिफ्टी नाइन पोस्ट रहेगा। एज लिमिटेड में अठारह से लेकर फिफ्टी ईयर तक रहेगा। नोटिफिकेशन रिलीज डेट रहेगा छब्बीस ग्यारह दो हज़ार छब्बीस, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होगा उनतीस नवंबर दो हज़ार छब्बीस। उसके बाद क्लोजिंग डेट यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग नौ दिसंबर दो हज़ार छब्बीस रहेगा क्लोजिंग डेट। हियरिंग प्रोसेस में यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं राइटिंग एग्जामिनेशन रहेगा। उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म मोड रहेगा, ऑनलाइन मोड में आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन रहेगा असम स्टेट से आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद कंट्री रहेगा India. Selection process, writing exam, documents verification रहेगा। उसके बाद ऑफिशियल जो वेबसाइट रहेगा इसमें आप लोग देख सकते हैं D M E Assam government government dot in में जाकर चेक कर सकते हैं पूरा डिटेल्स। उसके बाद हम अब बात करेंगे D M Assam staff nurse जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा इस पोस्ट के लिए। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं Staff Nurse के लिए जो पोस्ट रहेगा जिसमें G N M B S C nursing है तो आप लोग इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं असम पोस्ट की तरफ से। I N C Assam state nursing counselling और रजिस्ट्रेशन साथ में रहना ज़रूरी है। चार सौ इक्यानवे पोस्ट रहेगा इस पोस्ट के लिए फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। उसके बाद हम बात करेंगे G N M nursing with one year experience, I C U B S C nursing और जिसमें एनी कॉलेज से पास किया तो Staff Nurse के लिए क्रिटिकल केयर का उसका इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तीन सौ आठ पोस्ट रहेगा, ठीक है। उसके बाद टोटल जो पोस्ट रहेगा सेवन फिफ्टी नाइन पोस्ट के लिए यहाँ पे रखा है टोटल। सो यहाँ पे अलग अलग डिवाइड अनुसार अलग अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी रखा है। सो आप लोग अच्छे से एक बार देख लेना। So critical care staff nurse के लिए G N M B S C nursing one year experience pass किया तो आप लोग फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं तीन सौ आठ पोस्ट के लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सैलरी क्या रहेगा, Staff Nurse के लिए जो सैलरी रहेगा चौदह हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार का पर मंथ सैलरी मिलेगा। उसके बाद Staff Nurse जो क्रिटिकल केयर सैलरी रहेगा इसमें चौदह चौदह हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार का पर मंथ सैलरी मिलेगा ये दोनों पोस्ट के लिए, ठीक है। सो नीचे आने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं डेट, इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे जो ऑफिशियल डेट है छब्बीस ग्यारह दो हज़ार छब्बीस, स्टार्टिंग डेट रहेगा अप्लाई करने का उनतीस ग्यारह दो हज़ार छब्बीस रहेगा और क्लोजिंग डेट रहेगा सबमिट का नौ बारह दो हज़ार छब्बीस, ठीक है। डेट करेक्शन का एप्लीकेशन रहेगा दिसंबर दो हज़ार छब्बीस, ठीक है। उसके बाद अभी तक नोटिफिकेशन नहीं मिला, सो कैसे अप्लाई कर सकता है Assam Staff Nurse जो एप्लीकेशन रहेगा इसका एजुकेशन जो असम का वेबसाइट में जाकर आप लोग चेक कर सकते हैं। सो अच्छे से एक बार डाउनलोड करके एप्लीकेशन फॉर्म को अच्छे से पढ़ के फिर सबमिट कर सकते हैं इंटरेस्ट कैंडिडेट फॉर्म को, ठीक है।
सो जनरल और ओबीसी के लिए यहाँ पे कोई फ़ी नहीं लगेगा, आप लोग डायरेक्ट फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। सो नीचे आने का बाद यहाँ पे सिलेबस को अच्छे से एक बार देख लेना। Nursing management, biochemistry, hospital clinical psychology, ये सब पढ़ना पड़ेगा फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। Assam Staff Nurse के लिए जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा इसमें आप लोग को राइटिंग एग्जामिनेशन देना पड़ेगा, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल होगा, उसके बाद सिलेक्शन किया जाएगा, ठीक है। Staff Nurse के लिए यहाँ पे देखिए बिफोर सेवन डेज पहले आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, एडमिट कार्ड पहले बता दिया जाएगा। उसके बाद आप लोग नीचे आने के बाद जो इंपॉर्टेंट डेट है डाउनलोड नोटिफिकेशन को वो एक बार हम आपको दिखा देंगे। तो चलिए उनतीस ग्यारह से आप लोग को फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। सो ऑलरेडी शुरू हो जाएगा कल से। तो आशा करते हैं आज से, सो आप आशा करते हैं फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आप लोग तैयारी हो जाए। सो, दोस्तों यहाँ पे आप लोग देखिए जो नोटिफिकेशन डाउनलोड किया इसमें आप लोग देख सकते हैं पीडीएफ में जो नोटिफिकेशन जारी किया है Assam Staff Nurse के लिए जो वैकेंसी है यहाँ पे पूरा पीडीएफ में जारी किया। सो आप लोग नीचे आएगा तो नीचे आने के बाद नीचे जो पैरामेडिकल Staff Nurse के लिए अलग अलग पोस्ट के अनुसार अलग अलग जो वैकेंसी रहेगा उसकी डिटेल्स नीचे आप लोग को मिल जाएगा। जैसे ICU technician, laboratory technician, pharmacist, medical officer, optist, OT technician, pharmacist, physiotherapy, radiographer, उसके बाद आप सोशल वर्कर, Staff Nurse चौवालीस नंबर में आप लोग देख सकते हैं। जीएनएम बीएससी नर्सिंग के लिए जो चौवालीस चौवालीस नंबर में Staff Nurse के लिए जो वैकेंसी रहेगा बीएससी नर्सिंग और चौवालीस चौदह हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार के आसपास सैलरी मिलेगा, ठीक है। इसमें उसके बाद आप लोग को Staff Nurse के लिए क्रिटिकल केयर का जो लोग GNM BSc nursing one year complete करके रखा है आप लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत अच्छा पोस्ट है जिसमें Assam Staff Nurse के लिए मीडिया से काउंसिलिंग की तरफ से रजिस्ट्रेशन रहना ज़रूरी है। चौदह हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार के आसपास सैलरी मिलेगा, ठीक है। सो यहाँ पे और भी सारा पोस्ट है, सो अच्छे से एक बार देख लेना। टीबी और Staff Nurse क्रिटिकल केयर का जो अलग अलग पोस्ट रहेगा उसके हिसाब से यहाँ पे रखा है, जिसमें Staff Nurse के लिए चार सौ इक्यानवे रखा है और क्रिटिकल केयर Staff Nurse के तीन सौ आठ रखा है। टोटल सात सौ उनसठ उनसठ पोस्ट के लिए Staff Nurse के लिए वैकेंसी रखा है। सो एप्लीकेशन फॉर्म को आप लोग फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे पूरा बता दिया है, डायरेक्टर और मेडिकल एजुकेशन आसाम का तरफ से रखा है Staff Nurse का जो पोस्ट है। सो आशा करते हैं इस फॉर्म के लिए आप लोग के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। सो बहुत अच्छे से आप लोग के फॉर्म को सबमिट करिए। सो थैंक यू वॉच करने के लिए।